हेलो एवरीवन वेल्कम टू स्कुर्ण राज थोरी तो आज हम देखेंगे एक अप्षा साथवी के लिए संस्कृत विशे का मॉडल पेपर 2021 का कम्प्लीट सॉलुशन तो चले स्टार्ट करते हैं इस सॉलुशन को सबसे पहले यहां गिवन कुशन है खंड ए में बहु वेकलपिक प्रेश्न जसमें फर्स प्रेश्न है करोती पद में कौन सी धातू है तो यहां चार आप्षन दे रखे हैं हमें सही आप्षन पर टिक माक करना है तो यहां सही आप्षन होगा क्री करोती पद में कौन सी है क्रीध हातू next second question है निमने लिखीत मैं से अशुध पद है यहां चार option दे रखी है जिन में से हमें अशुध पद को क्लिक करना है तो यहां अशुध पद है गमन्ती एप सही हो जाएगा गमन्ती यहां सही आंसर हो जाएगा थर्ड है पीतांबर शब्द का संधी विच्चेद है तो यहां हमें पीतांबर शब्द का संधी विच्चेद बताना है तो यहां पीतांबर शब्द का संधी विच्चेद होगा option 2 पीद प्लस अमबर इसी तरह से next question फोर्थ देखेंगे Question फोर्थ है निमने लिखीत मैं से Strilling शब्द है तो यहाँ चार option दे रखी है जिनमें हमें Strilling शब्द को क्लिक करना है तो यहाँ Strilling शब्द होगा चटका Next, fifth है राम शब्द का पंचमी विभक्ती एक वचन रूप बताना है तो यहाँ option correct हो जाएगा option से रामात Next, sixth है पढ़ धातू रूप लोट लकार प्रथम पुरुष है तो यहाँ पढ़ धातू का प्रथम पुरुष लोट लकार बताना है तो यहाँ option बै करेक्ट हो जाएगा पढ़ तू पढ़ ताम पढ़न तू Next question देखेंगे Next question second है निमने लिखित वाक्यों मैंसे किनी दो वाक्यों का रेखां की शब्द के प्रेशन रिमान कीजिए यहाँ हमें कुछ वाक्य दे रखे हैं जिनमें हमें रेखां की शब्द भी दे रखे हैं जिसके according हमें प्रेशन रिमान करना है तो चलिए हम सभी के प्रेशन रिमान करके देखते हैं तो फर्स्ट है मालीनी द्वार मुद्धा घाटिती तो यहाँ मालीनी शब्द को रेखां कीद किया गया है हम प्रेशन रिमान करेंगे का द्वार मुद्धा घाति नेक्स सेकिन है कालेन चटकायाह संतती जाता तो यहाँ चटकाया शब्द को रेखांकीद किया गया है तो हम यहाँ प्रेशन रिमान करेंगे कालेन कस्याह संतती जाता इसी तरह से थर्ड देखेंगे गज़से तो यहां गजस से शब्द को रिखांकित किया गया है तो यहां प्रेश्णर इमार होगा नेक्स फोर्थ है सिक्षा सर्विशां बालनाम मौली का अधिकार यहां रिखांकी शब्द है सर्विशां बालनाम तो यहां हम प्रेश्णर इमार करेंगे सिक्षा केशां मौली का अधिकार नेक्स प्रेश्ण संख्या थर्ड देखेंगे मंजुशा से उच्छी संख्या पत चुनकर रिक्तिस्थानों की पूर्ति कीजिए यहां हमें कोश्ठक में कुछ शब्द दे रखे है जो की नीची दिये गए रिक्तिस्थान में उच्छी शब्द को चुनकर हमें फिल करना है तो देखते हैं फर्स तो फर्वरी मासी सामानत रिक्तिस्थानम दीनानी भवनती तो यहां रिक्तिस्थान में आएगा अश्टाव विशनती फर्वरी मास में सामानत तो अठाइस दिन होते हैं नेक्स सेकिन है रिक्तिस्थानम रितवा भवन्ती तो यहां रितु बतानी है तो यहां उच्छी शब्द आएगा शर शर रितवा भवन्ती थर्ड है एक्स मनी मास से रिक्तिस्थानम रत्थवा रिक्तिस्थानम दीवसाह भवन्ती तो यहां पहली रिक्तिस्थान में आएगा त्रिंशर और दूसरे रिक्तिस्थान में आएगा एक त्रिंशर एक मास में या तो 30 दिन होते हैं या 31 दिन होते हैं नेक्स खंड बै में है question 4 निम लिखित प्रश्णों में से किनी दो प्रश्णों के उत्तर एक पद में संस्कृत पाएं लिखिए यहां हमें कुछ प्रश्ण दिये गए हैं जिनकी उत्तर हमें एक पद में देना हैं यहां चार कोशिन दे रखे हैं जिन में से हमें दो प्रश्णों के उत्तर देने हैं यहां मैं आपको चारों ही प्रश्णों के उत्तर बताऊंगी तो चलिए शुरू करते हैं फर्स कोशिन है कुर्मसे किम नाम आसी यहां आंसर होगा कुम ग्रीवह सेकिंड कुशिन है के कोला हलम कुर्वन्ती यहां अंसर होगा श्रोतारह थर्ड कुशिन है गिरी जाया हा ग्रहे सेवी काया नाम किमासित यहां अंसर होगा दर्शना नेक्स फूर्थ कुशिन है मक्षी काया हा मित्रम का आसित यहां अंसर होगा मंडुका मेग नाद next question 5 देखेंगे question 5 है विलोम पदों का मिलान करके उत्तर पुस्तिका में लिखिए यहां को शब्दे रखे हैं जिनकी सामने हमें उनकी विलोम शब्द दे रखे हैं हमें उचित मिलान करना है प्रत्यक शब्द के विलोम शब्द का तो चली देखते है आंसर सबसे पहली शब्द दे रखा है अधह जिसका विलोम शब्द से मिलान करेंगे उपरी अधह का विलोम होगा उपरी नेक्स्ट है अंतह जिसका विलोम शब्द होगा करेंट बही तो यहां हम इसे बही से मिलान कर देंगे नेक्स्ट है दुर्बुध्धे जिसका विलोम शब्द होगा सू बुध्धे तो हम यहाँ इसे मिलान कर देंगी सू बुध्धे से नेक्स्ट है उच्चे जिसका विलोम शब्द होगा नीचे जिसका हम मिलान कर देंगी Next है दुल्ल भाम जिसका विलोम शब्द correct होगा सूल भाम तो यहां हम दुल्ल भाम को सूल भाम से मिलान कर देंगे Next question 6 है निमने लिखी पादों के link विभक्ती वचन लिखिये यहां कुछ पद दे रखे हैं जिन में हमें बताना है उनका लिंग, उनकी विभक्ती और उनके वचन तो चली देखते हैं आंसर सबसे पहली पद दे रखा है बंदुह जिसमें लिंग है पुर्लिंग, विभक्ती है प्रत्मा और वचनम है एक वचनम Next पद है देशान जिसमें लिंग है पुरलिंग, विभक्ती है द्वित्या विभक्ती और वचनम है बहु वचनम Next पद है रक्षायां जिसमें लिंग है स्त्रिलिंग, विभक्ती है सप्तमी और वचनम है एक वचनम नेक्स्ट है कुटुंबम जिसमें लिंग है नपुसक लिंग विभक्ति है द्वितिया विभक्ति और वचनम है एक वचनम नेक्स कुईशिन सेविन तेखेंगे कुईशिन सेविन है पढधातू लोटलकार के रिक्त स्थानों की पूर्ती कीजिए यहां हमें पढधातू के लोटलकार रूप दे रखे हैं जिनमें हमें कुछ रिक्त स्थान दे रखे हैं जिनें हमें पुर्ण करना है तो यहां देखते हैं, प्रथम पुरुष में हैं, एक वचन दे रखा है पठतू, बहु वचन रूप दे रखा है पठतू, यहां द्वी वचनम में लिखेंगे पठताम, पठतू, पठताम, पठतू, मध्यम पुरुष में दे रखा है पठतू, एक वचन रूप, जिसका हम द्वी वचन रूप लिखेंगे पठत, पठ, पठत, उत्तम पुरुष में दे रखा है हमें द्वी वचन पठाव, बहु वचन रूप दे रखा है पठाव, जिसका एक वचन रूप लिखेंगे पठाव, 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 तो यहां पठ धातु के लोटलका रू नेक्स्ट है खंड से जिसमें question number 8 है निमने लिखित प्रश्णों में से कोई तीन प्रश्णों के उत्तर एक वाक्य में संस्कृत में दीजिए यहां कुछ प्रश्णों दे रखे हैं जिनके हमें उत्तर एक वाक्य में देने हैं तो चली देखते हैं प्रश्ण संख्या फर्स प्रिथ्विया त्रीनी रत्नानी कानी तो आंसर है प्रिथ्वियाम त्रीनी रत्नानी जल अन्नम सुभाशितम next question second है कस्ये ग्रहे को अपी भ्रेते नासती आंसर है क्रेश्णे मूर्ते है ग्रहे को अपी भ्रेते नासती नेक्स कोशिन थाड़ है तुंदिल कस्य उपरी हस्तम आवर्त्यती आंसर है तुंदिल तुंदस्य उपरी हस्तम आवर्त्यती नेक्स कोशिन है किम कृत्वा घृतम पीवेड आंसर है रिनम कृत्वा घृतम पीवेड नेक्स कोशिन है संग गनकस्य क्रिती सर्वोतमा भाषा का आंसर है संग गनकस्य क्रिती सर्वोतमा संस्कृत भाषा नेक्स कोशिन सेक्स्त है मेगनाध मक्षिकाम कीम अवदत आंसर है मेगनाध अवदत यथा अहम कथियामी तथा कुर्तम मक्षिके प्रथम त्वाम अध्यानी तस्य गजस्य करने शब्दम पूरो येन सहे नैने निमिले स्था श्यती तदा काश्ट कूतह चंचवाह तस्य नैने स्पोठी श्यती एव सहे गज अंधभविश्यती तुशारत सहे जलाश्यम गमिश्यती मार्गी महन गर्तह अस्ती तस्य अंतिकी मम शब्देन तम गर्त जलाश्यम मत्वास तस्मीने गर्ते पतिश्यती मरिश्यती चब नेक्स्ट है खंड दे जिसमें question 10 है निम लिखी गध्याश का हिंदी अनुवार लिखिए यहां गध्याश दे रखे हैं दो दे रखे हैं हमें अत्वा में जिनमें से हमें एक गध्याश का हिंदी अर बताना है तो यहां मैं आपको दोनों ही गध्यांश के हिंदी अर्ब बताऊंगे तो चली देखते हैं पहले गध्यांश का हिंदी अनुवार वहाँ एक बार मच्छवारे आए उन्होंने कहा हम सब कल मच्छली एवन कच्छों को मार देंगे यहें सुनकर की कच्छॵा बोला दोस्त क्या तुम दोनोंने मच्छवारों की बात सुनी अब इस समय मैं क्या करू दोनों हन्स बोले सुबह जो उचीत होगा वहे कारे करना चाहिए कच्छॵा बोला मेरी द्वारा ऐसा नहीं है जैसे मैं दूसरे तालाब में जा रहा हूं त आँ देखेंगे अथवा में दे रखा गध्यांश का हिंदी अनुवार संस्कृत में विध्यमान सुक्तियां व्रिधी या आगे बढ़ने के लिए प्रेरीज करती हैं जैसे सत्य की ही विजय होती है प्रित्वी ही परिवार है ज्यान से अमरता की प्राक्ति होती है काम में कुशलता है आदी सभी प्राणियों में आत्मा की समान व्यवार करना चाहिए अर्था जैसा हमें अच्छा लगता है वैसा ही व्यवार हमें दूसरों की साथ भी करना चाहिए संस्कृत भाषा ये हमें अच्छी तरे सिक्षा देती है कुछ कहते हैं कि संस्कृत भाषा केवल धार्मिक साहित्य है यह धार्ना ठीक नहीं है संस्कृत विशे में मानव जीवन के लिए विभिन विशे समाहित है ये थी दोनों ही गधांश के हिंदी अनुवाद नेक्स कुशन देखेंगे नेक्स कुशन 11 है निमले लिखी श्लोक का हिंदी अनुवाद कीजिए यहां श्लोक दे रखे हैं हमें दो जिन में से हमें एक को अटेम करना है हम यहां दोनों ही श्लोक के हिंदी अनुवा देखेंगे तो उस चली देखते हैं पहला श्लोक जो की है पृत्वी पर तीन रत्न हैं जल अन और सुन्दर वचन मुर्ख लोगों की द्वारा पत्थर की तुकडों में रत्नों को ढूंडा जाता है यहां बताया गया है कि पृत्वी पर तीन रत्न हैं जल अन और सुन्दर वचन जो लोग मुर्ख होते हैं वो लोग क्या करते हैं पत्थर की तुकडों में रत्नों को ढूंडते हैं अर्थात प्रिजवी पर तीन रत्न है जल, अन और सुन्दर वचन जो लोग मुर्ख होते हैं वो पत्थर की तुकडों को रत्न मानते हैं अगला शलोग है धन धाने, प्रियोगेशु, विद्याह, संग्रहेशुच, आहारी वेवारी च, वेक्त लज्ज, सुखी भवेद तो हिंदी अर्थ होगा इस श्लोक का धन धान की प्रियोग में, विध्या की संग्रहे में, आहार में और वेवार में जो लज्जा को त्याग देते हैं वही सुखी रहता है या सुखी होता है नेक्स कुशिन 12 देखेंगे, 12 कुशिन है निमने लिखित मैं से किसी एक विशे पर संस्कृत भाषा में निभन लिखिए, यहां हमें दो विशे दे रखे हैं जिन में से हमें एक विशे पर संस्कृत भाषा में निभन लिखना है तो हम यहां दोनों ही जो हैं विशे दोनों के उपर हम निबन देखेंगे सबसे पहले देखेंगे मम विध्यालयम पर निबन असमाकम विध्यालय जैपूर नगरसे मध्य रमनिय इस्थानी स्थित आयम उच्च माधिमिक विध्यालय अस्ती अहां असमेन विध्यालय अश्टमी कक्षायां पठामी असमेन विध्यालय शात्र शात्राश्य सहे पठन्ती असमाकम विध्यालय पंच दश्य अध्यापका स अत्र दीशत पछात्र पठंती अस्य विध्यालेश से भवनम दीभूमिकम विस्त्रतम भव्यम सु सजितम चास्ती अस्य पुस्तकाले दश सहस्त्रानी पुस्तकानी संती विविधाहा पत्र पत्रीकाह च समायांती अगला विशे है संस्कृत भाषाय महत्वम तो चली देखते हैं इस विशे पर निभन संस्कृत भाषा अस्माकम देशस से प्राचिन तमा भाषा अस्ती प्राचिन काली सर्वी भारतिय संस्कृत भाषाय बहवारम कुर्वनती स्मा कालांतरी विविधा प्रांतिय भाषा प्रशलिता अभवन किन्तु संस्कृत से महत्वम अध्यापी आशुन्न बर्तते सर्वी प्राचिन ग्रन्थाह चत्वारो विधास्च संस्कृत भाषाय में संती संस्कृत भाषा भारत राष्टर से एकताया आधार अस्ती संस्कृतम सर्वत्र देशे समान रूपेन आध्रियते संस्कृत भाषाय याद स्वारूपम अध्य प्राप्यते तदे अध्यत सहस्त्रवश पूर्मे आसी इस प्रश्न की अत्वा में दे रखा है मन्जुसा से उचीत पदों को चुनकर रिक्तिस्थान पूर्ण करते हुए कथा को पूरा कीजिए या तो आप निभन लिखे या फिर इस कोशन को करें जिसमें हमें कोश्टक में कुछ उचीत पदे रखे हैं जिन में से हमें दिये गई रिक्तिस्थान में उचीत शब्द को फिल करना है तो चलिए देखते हैं इस कोशन का आंसर यहां दे रखा है एक से व्रश्य से साखासो अने के काकाह वसंती स्म तस्य वरिक्षय रिक्तिस्थानम एक सर्प अपी अवस्वत यहां रिक्तिस्थान में आएगा कोटरे तस्सीव रिक्ष से कोटरे एक सर्प अपी अवस्वत काका नाम अनुपस्थी तो रिक्तिस्थान आम काका नाम शिशुन खादती इस्म यहां रिक्तिस्थान में आएगा सर्प काका नाम अनुपस्थितो सर्पह काका नाम शिशुन खादती इस्म काका हा रिक्तिस्थान आसन यहां रिक्तिस्थान में आएगा दुखीता काका हा दुखीता आसन तेशु एक रिक्तिस्थानम काक उपायम रिक्तिस्थानम व्रिक्षस से रिक्तिस्थानम जलाशय आसीद यहां प्रथम रिक्तिस्थान में आएगा व्रिद्धह सेकी में आएगा अचिंतियर थर्ड में आएगा समीपे तेशु एक व्रिद्धह काक उपायम अचिंतियर व्रिक्षिसे समीपे जलाशे आसीद तत्र एक राजकुमार स्नातु रिक्तिस्थानम आगच्छती इस्म यहां रिक्तिस्थान में आएगा जलाशयम तत्र एका राजकुमार रसनातु रजलाश्यम आगचती इस्म शिलायाम इस्थिती तस्याह आभरनम रिक्तिस्थानम एक कह काकव रिक्षिसे अपरी अस्था पयत यहां रिक्तिस्थान में आएगा आदय शिलायाम इस्थितम तस्याह आभरनम आदय एक काक व्रिक्षिस से अपरी अस्थापयत राज सेव काहा काकम अनुस्रित्य रिक्तिस्थानम सीपम अगच्छन यहां रिक्तिस्थानमे आएगा व्रिक्षिस से राज सेव काहा काकम अनुस्रित्य व्रिक्षिस से सीपम अगच्छन तत्रतेतं सर्प च अमारयन अते एवोकतं उपायन सर्वसिध्यती लास laying question 13 देखेंगे बिमारी की कारण तीन दिन की अवकाश के लिए प्रधाना ध्रापक जी को प्रात्ना पत्र लिख्ये संस्क्रित में यहां आमें बीमारी की कारण तीन दिन के अवकाश है तू प्रधाना ध्यापक जी को प्राता पत्र लिखना है संस्कृत भाशा में तो चली देखते हैं यहां लिखेंगे सेवायाम प्रधाना चार्य महुदया राजकी आदश उच्च माध्यमिक विध्याले नवा गावः फिर लिखेंगे महुदया विनम्र निविदनम अस्ती यद विग्र रात्रीत यहां ज्वरव पिडित अस्मी अत विध्यालम आगंतुम असमर्थ अस्मी एतेन कारने कृप्या द्वी सत्रस्य अकाशम दत्वा माम अनुग्रहनतु भवन्त लिखेंगे यहां देनाग जिस देनाग को हम प्रत्न पत्र लिख रहे हैं 27-3-2021 भवधिये शिष्य राकेश यहां नाम लिखतेंगे और यहां लिखेंगे अस्टम कक्षाया इसी के अथ्वा में देरकाही शुल्क मुक्ति के लिए प्रधाना ध्यापक जी को प्रात्ना पत्र लिखेंगे संस्कृत में यहां में प्रधाना ध्यापक जी को शुल्क मुक्ति है तू प्रात्ना पत्र लिखना है संस्कृत भाशा में तो चली देखते हैं सबसे पहले लिखेंगे सेवायां, श्री मंत प्रधान चारे महुदया, राजकी उचि माधमिक विध्याले जोदपूरं, विशहे शुल्क मुक्तियर प्राथना पत्रं, महुदया, सवीने निविदनम अस्ती यद मम पिता विधुद विभागी चतूर्थ श्रेनी कर्मचार अस्ती तसे मासिकम विधनम अल्पम अस्ती, अस्माकम परिवारी शत्र सदस्याह संती, मम परिवारस से आर्थिक दशा समी जिना नास्ती, मम पिता निर्धन कारणात मदे शिक्षन शुल्कम दातूम न शक्नोती, मम अध्यन से रुची वर्तती, अते अस्ती यद अध्यन मम रुचीम विलोक के शिक्षन शुलकात मुक्तिम प्रदार सेती शीमंत इतर यहां लिखेंगे साधन्या वादम दिनाख लिखेंगे आर्टीन दोहजार एक्कीस जो भी सन है वो लिखेंगे और यहां लिखेंगे भवदा ग्याकारी सिश्य शुरेश अश्टमी कक्षह तो यह था कक्षा साथ की विशे संस्कृत विशे का कंप्लीट प्रश्न पत्र का सॉलुशन हम इसी तरह अन्य विशे की सॉलुशन देखते रहेंगे हमारी कक्षा की अनुसार अन्य पाठ की सॉलुशन देखते रहेंगे तो जुड़े रहेंगे स्कूल राज थोरी चैनल की वीडियो को पुरा देखने के लिए धन्यवाद